hello everyone, अगर आप बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस है, किसी डाइट को फॉलो कर रहे हैं और बिल्कुल kam tel me बनने वाले किसी अच्छे से खाने की तलाश कर रहे हैं ना, तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ parwal ki bhujiya, जो कि roty के साथ इसका combination oh my god mind blowing होता है। ये देखिए, इसके लिए मैंने लिए हैं 10 से 12 ये पटल है, ये लगभग 2 लोगों के लिए मैं बना रही हूँ। डाइजेशन के लिए मैंने लिया है हींग, उसके बाद जाके मैंने लिया है इसमें प्याज, लहसुन, मिर्च। फोटन के लिए मैंने लिया है इसमें मेथी के दाने, जीरा के दाने, और उसके बाद मैंने ली है लगभग 1 चम्मच तेल। जी हाँ, ये इसकी खास बात यही है कि ये 1 चम्मच तेल में ही बनकर तैयार होने वाला है। तो सबसे पहले आपको पटल को कट कर लेना है। यहाँ हमारे तो यहाँ इसको पटल या परवल कहते हैं, आपके यहाँ क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। उसके बाद ये सबको मैंने कट कर लिया है। ये जल्दी क्यों बनेगा, ये इसको जल्दी बनाने का सीक्रेट ये है कि इसमें मैं पहले ही थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी डाल कर ना इसको लगभग अपने हाथ से मिक्स करके आधे घंटे के लिए ढक कर छोड़ देती हूँ, जिससे ये पूरी तरह से नर्म हो जाता है। और जब इसे मैं बनाती हूँ ना, मतलब इसको जब मैं कुकिंग करती हूँ तो ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और इसमें तेल भी बहुत कम लगता है। तो इस तरह से देखिए, नमक और हल्दी बिल्कुल स्वादानुसार आप नमक लीजिएगा, इसलिए मैंने इस नमक का क्वांटिटी नहीं बताया है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा खाते हैं या कम खाते हैं अपने हिसाब से आपको नमक देना है। तो इसको अच्छी तरह से हाथ से मिक्स कर देना है और इसको मिक्स करके आप इसे ढक कर आधे घंटे के लिए छोड़ दें, ताकि ये जो आपकी पटल है ना ये पूरे तरह से नर्म हो जाए। ये लगभग आधा घंटा हो चुका है, ठीक है। उसके बाद मैं इसमें क्या कर रही हूँ कि देखिए, ये मैंने गैस ऑन कर दी है। बिल्कुल मोटे तले का आपको कढ़ाई लेना है, अगर आपके पास नॉन स्टिक का कढ़ाई है तो आप नॉन स्टिक का कढ़ाई ले लीजिए। नॉन स्टिक के कढ़ाई में और अच्छा रहता है और भी kam tel me ये बन जाता है। तो ये मैंने इसमें लिया है थोड़ा सा जीरा का फोटन जो मैंने आपको दिखाया था, उसके बाद थोड़ा सा मेथी दाना, थोड़ा सा हींग। इसमें अभी मैं मिर्च, अदरक, जो मिर्च, लहसुन और प्याज है वो मैं अभी नहीं डालने वाली हूँ, वो मैं कब डालूँगी वो मैं आपको बताऊँगी। ये आधे घंटे के बाद देखिए इसमें इस तरह से पानी भी छोड़ दिया है। तो इसकी अच्छी बात क्या है ना, ये आपको एक्स्ट्रा कुछ भी पानी वानी कुछ नहीं डालना है, ठीक है। इसमें जो पानी छोड़ा था ना, बस वही पानी के साथ इसको कढ़ाई पे डाल दें और इसको अच्छी तरह से और इसको मिक्स कर दें और मिक्स करके इसको 2 मिनट के लिए इस तरह से चलाएं। उसके बाद इसमें लिड लगा के, मीन्स के ढक्कन ढक के आप इसको चढ़ा दें, ठीक है। और उसके 5 मिनट के बाद इसको बीच में बिल्कुल भी आपको और नहीं चलाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसको ढक के आपको 5 मिनट इसी तरह से छोड़ देना है। तब तक मैं एक तरफ roty की तैयारी भी कर लेती हूँ, क्योंकि ये रात के खाने के लिए मैं बना रही हूँ। तो अब 5 मिनट हो गए हैं, आप देखिए ये अच्छा खासा नर्म हो चुका है, लेकिन मुझे लगता है कि इसको थोड़ा सा भी और अभी ये जैसे भुंजिया है ना, तो थोड़ा सा अगर ये थोड़ा सा खर होके अगर मतलब बनता है ना तो बहुत टेस्टी लगता है, ठीक है। थोड़ा सा क्रंचीनेस इसमें अगर आ जाए ना तो और मज़ा आ जाता है। इसमें फिर से ढक दे रही हूँ, एक तरफ मैं रोटियां भी बना रही हूँ। तो लीजिए ये 5 मिनट और हो चुके हैं और ये बिल्कुल नर्म हो चुका है। देखने में आप देख सकते हैं अभी भी ये कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं लगा है।
और ये अच्छे खासे तरीक़ा से इसका मतलब भुंजिया तैयार हो चुका है। लेकिन इसमें थोड़ा सा फ्लेवर तो चाहिए ना, तो फ्लेवर के लिए अब हम इस टाइम पे इसमें डालने वाले हैं प्याज, मिर्ची और इस लहसुन को मैंने सिलबट्टे में थोड़ा सा कूट लिया था, तो इसको अब मैं डाल दे रही हूँ। इसको डालने के बाद मैं थोड़ा सा इसको 2 मिनट और चला देती हूँ। चलाने के बाद इसमें मैं फिर से ढक्कन ढक के छोड़ दूँगी। आप चाहे तो प्याज को स्टार्टिंग में भी भून सकते हैं, लेकिन मेरे हस्बैंड को प्याज थोड़ा सा क्रंचीनेस रहता है ना तभी अच्छा लगता है, तो इसीलिए मैं प्याज को थोड़े से लास्ट में डालती हूँ। और देखिए इसमें थोड़ा सा प्याज के हिसाब से मैंने नमक और डाल दिया है। इसे 5 मिनट में ढककर और छोड़ दी थी और देखिए ये पूरी तरह से तैयार हो चुका है, मतलब परोसने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। लास्ट में आपको डाल देनी है थोड़ी सी गर्म मसाला, जो कैच का मैंने गर्म मसाला था ना, वो थोड़ा सा गर्म मसाला डाल देना है। बिल्कुल ये सर्व करने के लिए रेडी है। तो बस मैं जस्ट हस्बैंड का अब खाना लगा रही हूँ। ये एक प्लेट में मैंने इसे निकाल दिया है और ये थाली में 2 roty, अचार और भुंजिया, ओ my God बहुत डिलीशियस लगता है। आप भी ट्राई करिए, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.